हेलो दोस्तों, नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि रोज़ की तरह आज भी हम आपके लिए लेकर आए हैं 20 अगस्त की Current Affair लेकर। दोस्तों 20 अगस्त 2021 की Current Affair लेकर आए हैं और Current Affair हम सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होती है दोस्तों, काफ़ी महत्वपूर्ण होती है हमारी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी, ठीक है दोस्तों, और हमारे कंपटीशन एग्जाम के साथ तो होने वाला है दोस्तों, लेकिन हमारे नॉलेज के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो दोस्तों Current Affair की शुरुआत करें इससे पहले आज के सुविचार की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों आज का सुविचार है अपना, आज का सुविचार दोस्तों, ठीक है, सुनो दोस्तों। लोगों ने कई कोशिशें की मुझे मिट्टी में दबाने की, लोगों ने कई कोशिशें की मुझे मिट्टी में दबाने की, लेकिन उन्हें नहीं मालूम, लेकिन उन्हें नहीं मालूम कि मैं वो बीज हूँ, मैं वो बीज हूँ, मेरी आदत है बार बार उगाने की, मेरी आदत है बार बार उगाने की। तो दोस्तों उम्मीद है कि आप इस विचार को समझेंगे। भले लोग आपको कितना भी प्रेशर डालें, दबाव डालें, आपको झुकाने की कोशिश करें, लेकिन आप वो बीज बनो जो बार बार उग के आते हो दोस्तों। आप वो साहस रखो, आप वो संघर्ष करो जो लोगों की बोलती आप बंद कर सको। यानी दोस्तों बातों से नहीं, अपने कर्म से और अपने गोल को प्राप्त करके, ठीक है दोस्तों, यही बात कहना चाहता हूँ मैं आपसे और उम्मीद है कि आप इस विचार को समझे होंगे दोस्तों। तो आगे बात करते हैं अपनी Current Affair को लेकर दोस्तों। तो अपनी 20 अगस्त की जो पहली करंट है उसकी बात कर लेते हैं दोस्तों, आज अक्षय ऊर्जा दिवस, ठीक है। अक्षय ऊर्जा दिवस जो है वो प्रतिवर्ष 20 अगस्त को मनाया जाता है। ये दिन है वो ऊर्जा के नवीनीकरण संसाधनों के महत्व के बारे में जागरूकता पैदा करता है और दिवंगत प्रधानमंत्री राजीव गांधी की जयंती के अवसर पर भी मनाया ये जाता है। साथ ही बात करें तो ये दिवस है वो 2004 से मनाया जा रहा है दोस्तों, और इसका उद्देश्य लोगों को ऊर्जा के प्राकृतिक स्रोतों जैसे कि पन बिजली, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा और बायोगैस के बारे में जागरूक करना है। साथ ही बात करते हैं विश्व मच्छर दिवस, जैसे कि अब मैंने आपको बताया दोस्तों कि 20 अगस्त को मनाया जाता है प्रतिवर्ष ये भी। तो मच्छरों से होने वाले रोग और उनके बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर वर्ष 20 अगस्त को विश्व मच्छर दिवस मनाया जाता है दोस्तों, ठीक है। साथ ही बात करते हैं अपन, ये उस दिन को चिन्हित करता है जब आ, सर रोनाल्ड, ठीक है, सर रोनाल्ड रॉस ने मादा मच्छर और मलेरिया के बीच की कड़ी की खोज की थी और जिसने चिकित्सा इतिहास की स्थिति को ही बदल दिया था। साथ ही बात करें तो आपको बता दूँ कि सर रोनाल्ड रॉस ने ही मादा मच्छर के मलेरिया होने की जो कड़ी थी बीच की, वो उन्होंने खोज निकाली थी, क्वेश्चन आ सकता है। साथ ही बात करें तो अट्ठारह सौ सत्तानवे में उन्होंने पाया कि मादा मच्छर है अर्थात एनाफेलिस जो है वो मच्छर मलेरिया फैलाने के लिए जिम्मेदार है। तो उन्होंने ही बताया था कि मादा मच्छर जो है जिसका नाम है एनाफिलिस, वही मलेरिया फैलाने का कारण है, वही जिम्मेदार है, ठीक है। इन्होंने इसकी खोज करी थी। साथ ही बात करते हैं दोस्तों राजीव गांधी की जयंती की तो वो 20 अगस्त को मनाया जाता है। साथ ही बात करें तो ये दिन जो है वो उनकी सत सत्तरवीं जयंती थी इस बार 2021 में, और जिसे सद्भावना दिवस के रूप में मनाया जाता है। और राजीव गांधी आज तक भारत के सबसे युवा प्रधानमंत्री रहे हैं, ठीक है। साथ ही बात करते हैं दोस्तों, उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में अपनी माँ के बाद कार्यभार संभाला इन्होंने, ठीक है। और साथ ही तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की उनके अंगरक्षकों द्वारा हत्या कर दी गई थी, ठीक है दोस्तों। तो आपको बता दो कि इंदिरा गांधी जो थी उनके अंगरक्षकों द्वारा उनकी हत्या कर दी गई थी। और आगे बात करते हैं, मई उन्नीस सौ इक्यानवे में जब Liberation Tigers of Tamil Eelam L T T E की आत्मघाती हमलावर ने उनकी हत्या कर दी थी। साथ ही आगे बात करते हैं तो अगले साल जो दूसरी U N W G I C की मेजबानी करेगा भारत, ठीक है। तो भारत है वो अक्टूबर 2022 में हैदराबाद में दूसरी संयुक्त राष्ट्र विश्व भूस्थानिक सूचना कांग्रेस यानी कि U N W G I C की मेजबानी करेगा। और इसका विषय जो है वो है towards geo enabling the global village, ठीक है। और वैश्विक भूस्थानिक सूचना प्रबंधन जो है U N G G G I M जो है उस पर वैज्ञानिकों की संयुक्त राष्ट्र समिति हर चार साल में U N W G I C की मेजबानी करती है। और 2018 में चीन ने अक्टूबर में पहली बार U N W G I C की मेजबानी करी है। साथ ही बात करते हैं क्रिप्टो अपनाने में भारत है वो दूसरे स्थान पर रहा है। तो ब्लॉकचेन जो है डेटा प्लेटफॉर्म की एक नई रिपोर्ट के अनुसार बात करें तो क्रिप्टो अपनाने के मामले में भारत है वो वियतनाम के बाद दूसरे स्थान पर आ चुका है। साथ ही बात करें एक सौ चौपन देशों को रैंक करने वाली पहली रिपोर्ट के अनुसार 2020 में विश्व भर में क्रिप्टो अपनाने में आठ सौ इक्यासी प्रतिशत से अधिक की वृद्धि हुई है। और 2019 की तीसरी तिमाही के बाद से विश्व भर में इसे अपनाने में 2300 प्रतिशत से अधिक यानी कि 2300 प्रतिशत से अधिक की वृद्धि हुई है दोस्तों। और महिला पर्वतारोहण की बात करें तो दल ने किया है माउंट मणिरंग फतह। साथ ही बात करें तो तीनों सशस्त्र बलों की एक महिला टीम ने 15 अगस्त 2021 को हिमाचल प्रदेश में माउंट मणिरंग को सफलतापूर्वक फतेह किया है और उन्होंने पिचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर राष्ट्रीय ध्वज को फहराया है। और 15 सदस्यीय अभियान का नेतृत्व वह भारतीय वायुसेना आईएएफ की विंग कमांडर भावना मेहरा ने किया। और माउंट मणिरंग जो है हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची चोटियों में से एक मानी जाती है। रिलायंस की बात करें तो हुरुन ग्लोबल 500 सूची में भारत है वो भारतीय फर्में हैं, ठीक है, भारत की वो बारह जो फर्में हैं वो शामिल हैं। साथ ही बात करते हैं Wipro limited Asian Paints limited के विश्व की 500 सबसे मूल्यवान फर्मों की सूची में जगह बनाने के बाद 2021 के लिए हुरुन ग्लोबल है वो 500 में 12 भारतीय कंपनी को स्थान मिला है।
और एप्पल की बात करें तो एप्पल ने विश्व की सबसे मूल्यवान कंपनी के रूप में अपना स्थान बरकरार रखा है, जिसका बाजार पूंजीकरण की बात करें तो 2.4 ट्रिलियन डॉलर है, जो कि 15 प्रतिशत तक है। और रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की बात करें तो एक सौ अट्ठासी अरब डॉलर के बाजार पूंजीकरण वाली कंपनी की भारतीय सूची में सबसे ऊपर है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों तो भारत की एक तिहाई तट रेखा का कटाव हो चुका है। उसकी बात करें 1990 और 2018 के बीच भारत के समुद्री तट के बत्तीस प्रतिशत हिस्से में समुद्री कटाव हुआ और सत्ताईस प्रतिशत का विस्तार हुआ। साथ ही केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के तहत national centre for coastal research NCCR की हालिया तकनीकी रिपोर्ट में ये जानकारी दी गई है कि पश्चिमी बंगाल तटरेखा विशेष रूप से कमजोर हो रही है, जिसमें इस अवधि के दौरान सात प्रतिशत तटरेखा का कटाव हुआ है। आगे बात करें दोस्तों तो बारह वर्ष बाद खिले हैं नील कुरिंजी के फूल, ठीक है। तो कर्नाटक की मंडल पुट्टी पहाड़ियों में नीले रंग की नील कुरिंजी के फूल खिलते पाए गए हैं, जो हर बारह वर्ष में एक बार खिलते हैं। साथ ही बात करें तो इस बार दस एकड़ से अधिक नीलकुरिंजी के फूलों ने सालोम हिल्स को कवर किया है और तमिलनाडु की सीमा से लगे पश्चिमी घाट की अनाकारा मेट्टू हिल्स से 2020 में अलग अलग फूलों की सूचना मिलने के बाद 12 वर्षों के बाद इन फूलों का पूर्ण रूप से खिलना हुआ है। बात करते हैं राष्ट्रपति ने दी संविधान अधिनियम 2021 को मंजूरी, ठीक है। तो संविधान अधिनियम जो है 2021 को मंजूरी दी है राष्ट्रपति जी ने। तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने संविधान एक सौ पाँचवां संशोधन अधिनियम 2021 को अपनी स्वीकृति दे दी है। साथ ही यह अधिनियम है वो राज्य सरकारों के सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों यानी कि S C B C S की पहचान करने और उन्हें निर्दिष्ट करने की शक्ति को पुनर्स्थापित करता है। संविधान की बात करें तो एक सौ सत्ताईसवां संशोधन विधेयक 2021 को संसद ने 11 अगस्त 2021 को पारित किया था। आगे बात करते हैं एथलेटिक्स कोच की, तो ओम नाम्बियार का निधन हो चुका है। प्रसिद्ध एथलेटिक्स कोच ओम नाम्बियार का अगस्त 2021 में को कोझिकोड में निधन हो गया और उन्होंने पंद्रह वर्षों तक भारतीय वायुसेना की सेवा की और उन्नीस सौ उन्नीस सौ सत्तर में हवलदार के रूप में सेवानिवृत्त ये हुए थे। उन्होंने भारत के सबसे महान ट्रैक और फील्ड सितारों में से एक पीटी उषा को भी प्रशिक्षित किया। साथ ही नाम्बियार को द्रोणाचार्य पुरस्कार और वर्ष 2021 के लिए देश के चौथे सर्वोच्च नागरिक सम्मान यानी कि पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि जो हम आपके लिए लेकर आए थे दोस्तों 20 अगस्त की Current Affair, ठीक है दोस्तों, 20 अगस्त की जो Current Affair हम आपके लिए लेकर आए थे, आप काफ़ी इंपॉर्टेंट मैसेज हुई होगी और काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे नॉलेज के लिए भी दोस्तों और हमारे भावी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है उसके नज़र से। तो दोस्तों जल्दी जल्दी आप क्या करिएगा दोस्तों, आप अपनी करंट वीडियो जो 20 अगस्त की है उसे आप शेयर कर दीजिए दोस्तों, अपने दोस्तों के साथ कर दीजिए जो प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करें उनके साथ भी शेयर कर दीजिए, क्योंकि कंपटीशन एग्जाम में दोस्तों करंट हमेशा ही आता है, करंट पूछा ही जाता है दोस्तों। करंट है वो ही इसकी मेन रीढ़ की हड्डी अपन मान सकते हैं, वर्टिब्रेट मान सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो करंट को आप शेयर कर दीजिए, करंट को लाइक भी कर दीजिए दोस्तों, और लाइक करने के साथ आपको करंट वीडियो कैसा लगा आप कमेंट कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, कमेंट करने के साथ दोस्तों आप ही का चैनल है KOS प्यार भरा चैनल आप ही का दोस्तों, ये Kiran Online Study, इसको आप सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में राइट कॉर्नर में आपको बेल आइकन दिखेगा यानी घंटी का बटन दिखेगा, इसे भी आप प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों आज का दिन शुभ बीते, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद दोस्तों।